भले ही देश में गाए पर गदर मचा हो और केरल में वीव पाटी की जा रही हो लेकिन जिस गाए पर राजनीती कर रहे हैं वही गाए कैंसर जैसी बिमारी से निजाद दिला सकती है केरल में पाई जाने वाली वैचूर नसल की गाई के दूद में चौकाने वाले तत्थ सामने आए है इस गाई का दूद A2 बीटा केसिन तो है ही साथ ही इसके दूद में कैंसर जैसी घातक बेमारी से लड़ने की रोख फ्रतिरोधक शमता भी है ये खुलासा National Bureau of Animal Genetic Resources में हुए अभी तक के शोध में हुआ है वैचूर नसल की गाई के लेक्टोकेरिन में आरजिनो की मात्रा अधिक होती है यही कारण है कि इसके दूद में कैंसर प्रतिरोधक शमताज ज्यादा है वैसे तो वैचूर नसल की अनोखी गाई केरल में पाई जाती है लेकिन कारस गुड इसका गड़ बताया जाता है दूद उत्पादन की बात करें तो इस्थानिय लोग आठ किलो तक का दावा करते है वैज्यानिकों का कहना है कि ये गाई छे कीलो तक दूद देती है खास बात ये भी है कि इसके रखरखाव का खर्च भी बेहत कम है इसको विशेश डाइट देने की जरूरत नहीं होती बाहर से ही घास फूस खाकर अपना पेड भर लेती है केरल की वैचूर प्रजाती दुनिया की सबसे छोटी नसल है इस प्रजाती की गाई में सरवाधिक साथ फीसिती वसाप पाई जाती है किन्तु संख्या बढ़ाने पर सरकारों ने कोई रोचीन नहीं ली वैचूर नसल की गाई के दूद में कैंसर प्रतिरोधक्षम ताज ज्यादा है हाला कि इस पर अभी रुसर्च चल रही है कि दूद में और क्या गुडवत्ता है जानने की कोशिश की जा रही है कि ये गाई कितना तापमान जहेलने में सक्षम है हमने सैंपल लेते समय इस बात का ध्यान रखा है कि सभी गाई एक परिवार से न हो अलग-अलग गाईों से सैंपल एकत्रत किये गए हैं और अगर ये साबित हो गया तो आने वाले समय में वैचूर नसल की गाईों के दूद से कैंसर जैसी जानलेवा बिमारी का इलाज संभव हो सकेगा एनमेफ निउस की रपोर्ट